Hello friends, welcome back to 30 days spoken English course. 30 days spoken English course में आज हम बात करने वाले हैं present continuous tense. Present continuous tense क्या है? तो नाम से ही क्लियर है, present में continuous है। जब भी हमें बताना हो कि कोई कार्य present मतलब वर्तमान में, अभी के समय में, जब हमें बताना हो कि वर्तमान में कोई काम चल रहा है, कोई व्यक्ति कोई काम कर रहा है, तो उसे बताने के लिए हम present continuous tense का यूज करते हैं। तो ये नाम से ही क्लियर है, present continuous tense. अगर अंडरस्टैंडिंग the present continuous की बात करें कि भाई इसको समझें कि और बेहतर वे में समझने की कोशिश करें कि आखिरकार present continuous क्या हो सकता है, तो ऐसा Tense जिसमें present में कोई एक्शन continuous है, इसे हम present प्रोग्रेसिव के नाम से भी जानते हैं। present प्रोग्रेसिव मतलब जो continuous है, continuous चल रहा है, प्रोग्रेस में चल रहा है, तो ऐसे काम को रिप्रेजेंट करने के लिए हम present continuous tense का यूज करते हैं। इसमें बी वर्ब का यूज करते हैं। बी वर्ब मतलब एम is are का यूज करते हैं। किसका यूज करते हैं? बी वर्ब का। बी वर्ब का मतलब होता है एम is R. ठीक है, आगे अगर हम देखें तो difference between present continuous and simple present. अब कई बार हमें समझ में आता है कि सर present present तो दोनों है, सिंपल present भी है, present continuous भी है, तो डिफरेंस क्या है? सिंपल present जो होता है, present इंडेफिनेट जो होता है वो क्या बताता है? तो वो बताता है कि present continuous. सबसे पहले हम present continuous को समझेंगे। Present continuous describe an action which is in progressive mode. Continuous क्या बताता है कि कोई काम अभी चल रहा है, present में चल रहा है, मैं जा रहा हूं, मैं आ रहा हूं, सर पढ़ा रहे हैं, वे पढ़ रहे हैं, हम देख रहे हैं, वे समझ रहे हैं, हम समझा रहे हैं। तो इस तरीके के एक्शंस जो present में continuous है, तो ऐसे एक्शंस को हम क्या कहते हैं? Present continuous. दूसरा क्या होता है? Simple present. Simple present का मतलब क्या होता है कि जो एक्शन होती है, कोई व्यक्ति कोई काम करता है, भैया मैं लिखता हूं और मैं लिख रहा हूं, दो में डिफरेंस समझेंगे। मैं लिखता हूं ये present सिंपल है और मैं लिख रहा हूं ये क्या है? Present continuous है। मैं देखता हूं present सिंपल है, मैं देख रहा हूं ये continuous है। वह जाता है, ही गो सिंपल present है और वह जा रहा है वह continuous है। तो करता है वाला present सिंपल है, सिंपल present के अंतर्गत रहता है, और कर रहा है या कोई व्यक्ति कोई काम कर रहा है या कोई काम चल रहा है तो वो present continuous के अंतर्गत आता है। एग्जाम्पल्स में हमने बात करी जैसे कि I am reading a book right now, मैं अभी किताब पढ़ रहा हूं, तो ये क्या होगा? ये होगा present continuous. और I read book every day, मैं रोज किताब पढ़ता हूं, तो ये सिंपल present है या present इंडेफिनेट इसको कहा जाएगा। अब forming the present continuous tense, present continuous tense को किस तरीके से फॉर्म कर सकते हैं। हिंदी में तो हमको क्लियर हो गया कि present continuous मतलब कोई काम चल रहा है, कोई बोल रहा है, कोई समझ रहा है, कोई समझा रहा है, कोई देख रहा है, कोई उड़ रहा है। तो इस तरीके के स्टेटमेंट जितने भी रहेंगे वो किसके अंतर्गत आते हैं? present continuous के अंतर्गत आता है। लेकिन प्रश्न हमारा ये हो सकता है कि किस तरीके से इसको फॉर्म कर सकते हैं, किस तरीके से इसको बना सकते हैं। इंग्लिश में जब बात आएगी तो हम किस तरीके से बनाएंगे तो उसे हम समझ सकते हैं फ्रेंड्स कि subject plus am is are plus verb का आईएनजी फॉर्म। यहां पर आपको स्ट्रक्चर दिख रहा होगा, subject plus am is are plus verb का आईएनजी फॉर्म। मतलब जब आप ऐसे स्टेटमेंट्स को, कोई व्यक्ति कोई काम कर रहा है वाले स्टेटमेंट्स को अगर आपको इंग्लिश में बताना हो तो सबसे पहले आपको क्या यूज करना है? सब्जेक्ट। सब्जेक्ट मतलब काम करने वाला। उसके बाद है एम is are. अब एम is are क्या है? बी वर्ब के फॉर्म है अलग अलग। Am is are, be verb का मतलब होता है होना, और बी वर्ब को जब हमें हेल्पिंग वर्ब के रूप में लिखना हो तो वहां पर हम एम is are का यूज करते हैं। अब दोस्तों इसके लिए आपको एक चीज बता दूं, बड़ी ही प्यारी बात है, समझ लीजिए। Subject plus am is are वाली बात आ रही है कि सब्जेक्ट के साथ एम is are का यूज करना है, तो आपका कंफ्यूजन ये हो सकता है कि सर हम एम को कहां पर यूज करें, इज को कहां पर यूज करें, आर को कहां पर यूज करें। तो मैं बता देता हूं कि आई के साथ आपको एम को यूज करना है। दूसरा we, you, दे और प्लूरल जैसे स्टेटमेंट आते हैं तो वहां पर आर का यूज करना है। And he, she, it, name and singular, and singular के साथ आपको इज का यूज करना है। तो ये हो गया है एम is are का फॉर्मेशन। क्या कहां पर यूज करेंगे? तो आई के साथ हम एम का यूज करेंगे, we you दे के साथ आर का यूज करेंगे, और he she name it singular के साथ, और he she name it singular के साथ हम किसका यूज करते हैं? इज का यूज करते हैं। जैसे यह एग्जांपल लिखा है, I am writing, मैं लिख रहा हूँ, she is cooking, वह खाना बना रही है, they are studying, वे पढ़ रहे हैं। तो अलग अलग बता दिया कि आई के साथ एम का यूज किया गया है, we you दे के साथ आर का यूज किया गया है, and he she name it के साथ इज का यूज किया गया है, और वर्ब का आईएनजी फॉर्म। यूज कॉन्ट्रैक्शंस भी यूज किए जा रहे हैं। कॉन्ट्रैक्शंस किस तरीके से ये किए, किए जाते हैं? जैसे I am अलग अलग बोलने की अपेक्षा आप बोल सकते हैं I am. I am जब आप बोलेंगे तो एक थोड़ा सा प्रोफेशनल वे लगेगा। I am going there, मैं वहां जा रहा हूँ। He is coming here, वह यहाँ आ रहा है। तो इस तरीके के कॉन्ट्रैक्शंस का यूज कर सकते हैं। I am, you are, है ना। तो इस तरीके के। आगे अगर हम बात करें, add the I N G in the end, you know very well कि जब भी हमें, अ, continuous की बात होती है, continuous शब्द कहीं पर भी आए तो आपको ध्यान रखना है क्या, वर्ब का आईएनजी फॉर्म लगाना है, चाहे वो present continuous हो, पास्ट continuous हो, फ्यूचर continuous हो, या फिर present परफेक्ट continuous हो, पास्ट परफेक्ट continuous हो, फ्यूचर परफेक्ट continuous हो। मतलब continuous अगर आए तो आपको वर्ब का आईएनजी फॉर्म यूज करना है।
आगे अगर हम समझे uses of the present continuous अब आपका क्वेश्चन होगा कि सर ये तो आपने बहुत पढ़ा दिया कि मतलब जो आ रहा है, जा रहा है, हिंदी में भी हमको समझ में आ गया, इंग्लिश में भी समझ में आ गया, लेकिन इसका यूज कहाँ पर करेंगे? Uses of present continuous tense. तो friends uses of present continuous tense की अगर हम बात करें तो पहला होता है करंट एक्शंस। करंट एक्शंस मतलब वे एक्शंस जिसमें करंट में काम चल रहा है। करंट में कैसे? जैसे सर पढ़ा रहे हैं, हम पढ़ रहे हैं, वे आ रहे हैं, आप वीडियो देख रहे हैं, आप क्लासेस को लाइव कर रहे हैं, कमेंट्स कर रहे हैं, तो ये क्या है? करंट में एक्शंस हो रही है। तो इसे हम क्या कहेंगे? Current actions present continuous tense is used to describe action happening right now in the moment. ऐसे एक्शंस जो करंट में हो रही, present में हो रही, ऐसे एक्शंस को बताने के लिए हम present continuous का यूज कर रहे हैं। दूसरा होता है टेम्पररी सिचुएशंस को बताने के लिए भी यूज किए जा सकते हैं कि जो कि प्रोग्रेस में तो है लेकिन परमानेंट नहीं हो, ऐसी बातों को बताने के लिए भी हम किसका यूज करते हैं? Present continuous का यूज करते हैं। फ्यूचर प्लान्स को बताने के लिए, जैसे I am going tomorrow, मैं कल जा रहा हूँ, है ना, he is coming here tomorrow, कल वो आ रहा है, तो ये फ्यूचर एक्शंस को बताने के लिए भी present continuous Tense का यूज किया जाता है। Stative verbs and present continuous, ये बड़ा एक चिंता का विषय होता है क्योंकि स्टेटिव वर्ब्स, कुछ वर्ब्स आप ध्यान से सुनेंगे हमारे पॉइंट को, कुछ वर्ब्स ऐसी वर्ब्स होती है जिनके साथ continuous यूज ही नहीं किया जा सकता है। ऐसी वर्ब्स है जिनको आप वर्ब के आईएनजी फॉर्म के साथ यूज ही नहीं कर सकते। तो ऐसी कौन सी वर्ब्स होगी? तो ये भाई साहब हमारे चिंतित इसीलिए दिख रहे हैं शायद से कि इनको समझ में नहीं आ रहा है कि स्टेटिव वर्ब्स में ये क्या समस्या है कि इनको हम continuous के साथ क्यों नहीं यूज कर सकते। तो चलिए समझते हैं स्टेटिव वर्ब्स में। तो stative verbs that describes state of being not in action are called stative verbs. Stative verbs ऐसी वर्ब्स होती है जो कि अपने आप में एक स्टेट को रिप्रेजेंट करती है, एक्शन को रिप्रेजेंट नहीं करती। तो इसलिए इनको स्टेटिव वर्ब्स कहा जाता है और इसलिए इनके साथ continuous का यूज नहीं किया जा सकता है। अब हम बात करेंगे कौन सी ऐसी वर्ब्स है, तो स्टेटिव वर्ब्स इंक्लूड, इसके अंतर्गत क्या कहता है? नो एंड जानना। मतलब आप ऐसा कभी नहीं कहेंगे I am knowing you. अगर आप ऐसा कहते हैं ना कि I am knowing you तो ये इनकरेक्ट होता है, ये गलत होता है। करेक्ट क्या होता है? I know you. I know you मतलब मैं आपको जानता हूं। I like you होता है, I am liking you नहीं होता है। अगर कोई कहता है ना कि I am liking you तो वो गलत होता है, गलत होता है, रॉन्ग होता है, इनकरेक्ट होता है। करेक्ट क्या होता है? I like you होता है। मतलब मैं ऐसी वर्ब्स की बात कर रहा हूं जिनको हम परसेप्शन के द्वारा यूज करते हैं, जैसे हमारी इंद्रियों के द्वारा, जैसे देखना, सुनना, बोलना, है ना, इनको हम continuous में यूज नहीं करते, जिसको फील करते हैं, फीलिंग वाली। तो इसमें क्या है? नो यानी जानना, लाइक को भी हम इस तरीके से यूज नहीं कर सकते। बिलीव, बिलीव भी आईएनजी नहीं यूज होगा, I am believe नहीं होगा, I believe ही होगा, ठीक है। I am understanding you, ये गलत होता है फ्रेंड्स, I understand you होता है, I am understanding incorrect है, ठीक है। I want you, I am wanting you नहीं होगा, I want, I am wanting you जब आप लिखोगे ना तो वो इनकरेक्ट हो जाता है। I prefer you, I am preferring नहीं होगा। तो इस तरीके से ये स्टेटिव वर्ब्स है और स्टेटिव वर्ब्स को हमेशा present इंडेफिनेट में यूज करते हैं, इनका यूज हम continuous में नहीं करते। I hope ये बात आपको समझ में आ रही होगी।
इसके अलावा कुछ एक्सेप्शंस हर जगह अपवाद होते हैं। तो अपवाद में है कि भाई some stative verbs can be used in present continuous when they describe the temporary state not a permanent one ठीक है तो कुछ एक्शंस में हम इसको यूज कर सकते हैं। तो इस तरीके से हमने बात करी फ्रेंड्स एग्जांपल जैसे I am thinking about the problem मैं उस प्रॉब्लम के बारे में सोच रहा हूँ जो कि टेम्पररी है, बस I think you are right लेकिन मुझे लगता है कि आप सही है। तो इस तरीके से थिंक परसेप्शन में आता है स्टेटिव वर्ब्स में आता है, लेकिन continuous में भी यूज कर सकते हैं और सिंपल में भी यूज कर सकते हैं। अब negative and question in the present continuous अब बात तो बता दी हमने, जानकारी बहुत दे दी कि वो आ रहा है, वो जा रहा है, लेकिन कई बार हमको पूछना पड़ता है कि क्या आप कुछ कर रहे हैं, क्या आप जा रहे हैं, क्या आप लिख रहे हैं, क्या आप मेरी बात सुन रहे हैं। तो ऐसे स्टेटमेंट्स को बताने के लिए हम डब्ल्यू एच वर्ड्स का यूज करते हैं, इंटेरोगेटिव का यूज करते हैं। कई बार हमें नेगेटिव स्टेटमेंट्स भी देना होते हैं, कैसे, वो आज नहीं आ रहा है, मैं इस बारे में नहीं सोच रहा हूँ। तो नेगेटिव स्टेटमेंट्स जो होते हैं कि कोई व्यक्ति कोई काम नहीं कर रहा है, तो इसे बताने के लिए हम क्या यूज करते हैं, नॉट का यूज करते हैं। ठीक है, जैसे नेगेटिव्स में add not after the subject and before the verb ING, मतलब जब नॉट लगाना हो तो किसके बाद लगाएँगे, हेल्पिंग वर्ब के बाद लगाते हैं नॉट, आप अच्छे तरीके से जानते हैं। एम इज आर के बाद नॉट लगाते हैं, जैसे I am not going, he is not coming, है ना, शी इज नॉट राइटिंग. तो नॉट का यूज कब करेंगे हम, हेल्पिंग वर्ब के बाद लगाते हैं। नहीं कर रहा है तो नॉट लगाना है, सिंपल बात है। क्वेश्चन से जब भी पूछना हो तो इन्वर्ट कर देते हैं एम इज आर को, मतलब स्टेटमेंट एम इज आर को सेंटेंस के शुरू में लिख देते हैं। जैसे आर यू कमिंग, क्या आप आ रहे हो, are you go eating food, क्या आप खाना खा रहे हो, आर यू डूइंग समथिंग, क्या आप कुछ काम कर रहे हो, इज शी लॉफिंग, क्या वो हंस रही है। तो इस तरीके के जो स्टेटमेंट होते हैं जिनमें हेल्पिंग वर्ब मतलब एम इज आर को सेंटेंस के शुरू में लिखा जाता है, इस तरीके के स्टेटमेंट्स को क्या कहते हैं, present continuous में इंटेरोगेटिव सेंटेंस कहा जाता है, जिसमें हम प्रश्न पूछने का काम करते हैं। जैसे I am not running, are you studying. ठीक है, adverb used with the present continuous. अब present continuous के साथ कुछ एडवर्ब्स का भी यूज किया जाता है, जैसे कुछ कॉमन एडवर्ब्स है जिनको हम present continuous के साथ यूज कर सकते हैं, जैसे कि now, I am going now, she is coming now. ये एन ओ डब्ल्यू नाउ जो आता है ना, नाउ मतलब अब, तो अब को हम सामान्यतः कैसे बताते हैं, नाउ अब को continuous के साथ ही रिप्रेजेंट करते हैं कि अब आ रहा है, अब जा रहा है, अब लिख रहा है। तो एन ओ डब्ल्यू नाउ को हम present continuous के साथ यूज करते हैं, ठीक है, जो कि present में मूवमेंट हो रही है उसको रिप्रेजेंट करता है। करंटली भी उसी को रिप्रेजेंट करता है, currently she is coming, currently they are doing something, तो करंटली भी उसी को रिप्रेजेंट करता है। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो टुडे, टुडे को हम present की सिचुएशंस में यूज करते हैं, वो सिंपल में भी यूज किया जा सकता है और continuous में भी यूज किया जा सकता है। तो इस तरीके से हमने अलग अलग स्टेटमेंट्स की बात करी, राइट नाउ भी उसी में से एक है। तो ये हमारा हो गया present continuous, नाम से क्लियर हो रहा है present में continuous है। हेल्पिंग वर्ब की बात करें तो एम इज आर के साथ आईएनजी लगाना है। continuous जब भी आए, प्रोग्रेसिव जब भी आए तो वर्ब का आईएनजी फॉर्म लगाना है। आई होप आपको जानकारी ठीक ठाक लगी होगी। अगर आपको लगता है कि थोड़ा बहुत समझ में आए तो जो भी समझ में आ रहा है वो कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा, ताकि हमें थोड़ा सा मोटिवेशन मिल सके और हम बेहतर प्रयास कर सकें। Thank you.